हेलो दोस्तों, welcome back to our YouTube channel. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है BPSC LDC की वैकेंसी आ चुकी है। तो दोस्तों, इसका सिलेबस भी आपको पता होगा। जनरल अवेयरनेस 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मैथ्स के और मैथ के और साइंस के 50 क्वेश्चन और 50 क्वेश्चन लॉजिकल रीजनिंग, ठीक है। तो कमेंट आया था कि इसके प्रीवियस ईयर पेपर के बारे में बताया जाए। तो देखो, ऑफिशियल वेबसाइट पे गया था मैं, वहाँ तो कोई पेपर मिला नहीं है, गूगल से डाउनलोड किया है, तो इसी के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो ये तीन पार्ट में दिया है, जनरल अवेयरनेस दी है, मैथ प्लस साइंस दिया है और रीजनिंग दी है, ठीक है। तो सॉल्व करते हैं इसको। और अगर आपका कोई भी डाउट हो कैसा भी, तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो और अगर हमारे दूसरे चैनल पर जाना चाहते हो तो उस पर क्लास चल रही है, इसकी क्लास भी ले सकते हो, ठीक है। प्रैक्टिस सेट कराए जा रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन दिया है, निम्नलिखित तकनीकी दिग्गजों में से किसके द्वारा 2018 डिजिटल, मतलब इसमें क्या है, जो डिजिटल लिटरेसी लाइब्रेरी लॉन्च की थी, ठीक है, तो किसने की थी? गूगल ने, ट्विटर ने, माइक्रोसॉफ्ट ने या फेसबुक ने? तो ये फेसबुक ने की थी, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो क्या है, निम्नलिखित में से किस उपन्यास के लिए ओल्गा को ओल्गा टोकारचुक को the Man Booker International Prize 2018 दिया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा फ्लाइट्स, आंसर नंबर सी। तो देखो, मैं इस वीडियो में ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूंगा, जो आंसर है वही बताऊंगा, ठीक है। वो प्रैक्टिस सेट में एक्सप्लेन किया जाएगा पूरा, ठीक है। तो इसमें मैं सिर्फ आंसर आंसर बता रहा हूँ। तो तीसरा क्वेश्चन क्या है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित किस संशोधन के अनुसार दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीटी के रूप में नामित किया गया था? तो यह सिक्सटी नाइनवां संविधान संशोधन, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा डी आपका, सिक्सटी नाइनवां संविधान संशोधन। ओके, तो आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर चार। तो ये क्वेश्चन नंबर चार क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किस देश ने सत्रहवीं फीफा अंडर अंडर सेवनटीन विश्व कप 2017 जीता, जिसकी मेजबानी भारत ने की थी? देखो, मेजबानी भारत ने की थी 2017 में अंडर सेवनटीन फीफा, ठीक है। तो ये जीता था आपका इंग्लैंड ने, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा डी। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा बिहार का महत्वपूर्ण पेड़ों में से एक है? बिहार के महत्वपूर्ण पेड़ों में से एक है, वो किसका पेड़ है? साल का पेड़ है, ठीक है। बबूल, पाइन और इमली, इन सब में से साल का पेड़ है। ओके, आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर छः। तो ये क्या कह रहा है, भारत का पहला पर्यावरण अनुकूलन, भारत का पहला पर्यावरण अनुकूलन जैव ईंधन संचालित विमान जो जट्रोफा बीज के तेल और विमानन टरबाइन ईंधन के मिश्रण पर चलाया गया था। उसने निम्नलिखित शहरों में से किस, कौन से शहर के बीच उड़ान भरी थी? तो इसका देखो आंसर हो जाएगा देहरादून और Delhi, answer number D. Okay, आगे चलते हैं अगला क्वेश्चन सातवां, नौवीं पंचवर्षीय योजना इनमें से किस पर केंद्रित थी? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, सामाजिक न्याय समानता के साथ विकास। ओके, इसका आंसर हो जाएगा सात का आपका डी। अगला क्वेश्चन चलते हैं अगला क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर आठ, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार किस क्षेत्र में उल्लेखनीय भारतीय कार्य के मान्यता के लिए प्रदान किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए, ओके, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, कौन सा दिन विश्व मच्छर दिवस के रूप में मनाया जाता है? ओके, क्वेश्चन नंबर नाइन, कौन सा, कौन सा दिन विश्व मच्छर दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए, बीस अगस्त। ओके, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस, नव विकसित, नव विकसित दुनिया की सबसे छोटी एक्सरे लेजर पल्स द्वारा लिया गए समय की औसत अवधि क्या है जो हमें धीमी गति में इलेक्ट्रॉनों के निरीक्षण करने की अनुमति देगी? तो देखो ये ऑप्शन दिए हैं आपके, तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा आपका? इसमें से हो जाएगा फोर्टी थ्री ऑटो सेकेंड्स, ठीक है, D option forty three auto seconds. चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन दिया है, भारत का निम्नलिखित, भारत का निम्नलिखित कौन सा राज्य तानसेन अवार्ड प्रदान करता है? देखो मध्य प्रदेश है, इसका आंसर हो जाएगा आपका ए। ओके, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, इनमें से कौन, इनमें से भारत के कौन से राज्य को मुख्य कपास उत्पादक कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, गुजरात, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा खेल देवधर ट्रॉफी से संबंधित है? ये तो आपको पता ही होगा, ये है क्रिकेट से। ठीक है, आगे चलते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर ए के अनुसार निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रधानमंत्री को नियुक्त करता है? प्रेसिडेंट। ओके, तो इसका आंसर हो जाएगा प्रेसिडेंट। ठीक है, डी ऑप्शन, तो भारत के राष्ट्रपति, इसका आंसर हो जाएगा डी। अच्छा, अगला क्वेश्चन क्या दिया है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, ये क्या दिया है, बुद्ध को बोधि पेड़ के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ था। बोधि पेड़ के, बोधि का पेड़ निम्नलिखित में से किस स्थान पर पाया था? तो ये बोध गया में पाया गया था। ठीक है, इसका आंसर सी। तो देखिए किस देश में दो हज़ार अठारह ओलंपिक आयोजित किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा रिपब्लिक ऑफ कोरिया। ठीक है, सोलह का डी।
आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से किस ने बाइकैमरल माइंड के सिद्धांत की शुरुआत की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका Julian Jaynes. Okay, C, C answer, C option सही है इसका। क्वेश्चन नंबर अठारह, किस भाषा में सबसे शुरुआती बौद्ध पवित्र ग्रंथ लिखे गए थे? ये तो पता ही होगा कौन सी भाषा में, पाली में। ठीक है, सबसे पहले शुरुआती बौद्ध ग्रंथ पाली भाषा में लिखे गए थे। आगे क्वेश्चन देखते हैं, वर्ष 2017 के लिए, वर्ष 2017 के लिए तिरपनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका कृष्णा सोबती। ओके, कृष्णा सोबती को तिरपनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। चलो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, भारतीय खनिज, भारतीय खनिज वर्ष वर्ष पुस्तक 2015 के चौवनवें संस्करण के अनुसार हेमेटाइट लोहा का प्रमुख रिजर्व मुख्य रूप से निम्नलिखित में से किस राज्य में पाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा और गोवा। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ट्वेंटी वन, उस खेल का नाम बताइए जिसमें बकरी, बछड़ा, भेड़ के सिरोहीन सब का इस्तेमाल खेलने के लिए किया जाता है। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा आपका बी, बुजकसी। ठीक है, बुजकसी। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो मालदीव की राजधानी क्या है? मालदीव की राजधानी क्या है? Male. Answer number D. Okay, आगे चलते हैं। गुप्त राजवंश के किस शासक के शासनकाल के दौरान चीनी भिक्षु फाह्यान ने अनुशासनात्मक नियमों का पता लगाने के लिए भारतीय बौद्ध धार्मिक स्थानों का दौरा किया? तो ये है Chandragupta second. Okay, Chandragupta second, इसका आंसर हो जाएगा आपका ए। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, तिनकठिया पद्धति के समस्या के समाधान के लिए किन्हें बिहार आमंत्रित किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए, महात्मा गांधी को आमंत्रित किया गया था। आगे चलते हैं ट्वेंटी फाइव, निम्नलिखित कथन पढ़ें। ओके, निम्नलिखित कथन पढ़ें और उसका सही जवाब दें जो नीचे ऑप्शन दिए हैं वो। तो बक्सर की लड़ाई सत्रह सौ चौंसठ में हुई थी, ठीक है। प्लासी की लड़ाई वर्ष पंद्रह सत्तावन में हुई थी। इसका आंसर हो जाएगा आपका पच्चीस का बी, सही, मतलब पहला तो सही है, दूसरा गलत है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर छब्बीस, इनमें से किसके द्वारा सामुदायिक विकास कार्यक्रम के काम को आंका गया था? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बलवंत राय मेहता। ओके, आगे चलते हैं अगला क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा खेल टूर्नामेंट नेटवेस्ट सीरीज से संबंधित है? तो ये आंसर हो जाएगा आपका सी क्रिकेट। ओके, ये हो गया क्रिकेट। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प भारत में एक अर्थ एक अर्ध न्यायिक प्राधिकार प्राधिकारी है? तो ट्वेंटी एट आंसर हो जाएगा डी, इसका आंसर हो जाएगा प्रशासनिक न्यायाधिकरण। ठीक है, प्रशासनिक न्याय न्यायाधिकरण। अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन ब्रिटिशों के आगमन से पहले भारत में कृषि संस्कृति में महिलाओं के बारे में सच है? ठीक है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा बी। बी आंसर क्या है, आर्टिसनल कार्य जैसे कताई, यार्न, शिफ्टिंग, वर्थ बर्तनों के लिए, ओके, मिट्टी को समा मिट्टी को सानना, कढ़ाई, ठीक है, ये आंसर हो जाएगा इसका। तो आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। तो देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, रॉयल इंडियन नेवी विद्रोह के दौरान भारत का वायसराय कौन था? ठीक है, जो इंडियन नेवी में जो विद्रोह हुआ था रॉयल इंडियन नेवी में, उस उस समय उस समय भारत का जो वायसराय था वो कौन था? तो उस वो Lord Wavell. Okay, option number D, Lord Wavell. अच्छा, थर्टी वन, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जम्मू कश्मीर राज्य को विशेष दर्जा देता है? तो इसका आंसर हो जाएगा तीन सौ सत्तर। आगे चलते हैं, भारत के किस राष्ट्रीय उद्यान में एक सींग वाले गैंडों की लुप्तप्राय प्रजाति की रक्षा की जा रही है? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका काजीरंगा, बी ऑप्शन। ठीक है, काजीरंगा। आगे चलते हैं, आगे दिया है थर्टी थ्री, देखो दो हज़ार पंद्रह सोलह में उपलब्ध अंडा उत्पादन आंकड़ों के मुताबिक अंडों की अनुमानित प्रति व्यक्ति उपलब्धता क्या थी? ठीक है, तो इसका आपका आंसर हो जाएगा छियासठ अंडे प्रति वर्ष। ओके, बी। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत में लोकसभा के सदस्यों की सामान्य अवधि क्या होती है? थर्टी फोर, बी ऑप्शन हो जाएगा इसका पाँच साल। ओके, आगे चलते हैं, क्रिकेटर ए बी डिविलियर्स इनमें से किस देश के निवासी हैं? ये तो सबको पता होगा, South Africa. Cricketer A B de Villiers South Africa. ये क्वेश्चन और बन सकता है कि ऐसा कौन सा खिलाड़ी है जिसको 360 के नाम से जाना जाता है? 360, तो ये साउथ अफ्रीका। कई बार पूछा गया क्वेश्चन, 360 के नाम से किसे जाना जाता है, तो वो है साउथ अफ्रीका के खिलाड़ी ए बी डिविलियर्स। ठीक है, ब्रिटिश भारत के दौरान 1912 में, ट्वेल्व से पहले बिहार किस प्रेसिडेंट का हिस्सा था? ठीक है, तो इसका आपका आंसर हो जाएगा बंगाल। ओके, चलो आगे चलते हैं। थर्टी सेवन, नवंबर 2018 में नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजीव कुमार। ओके, आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन थर्टी एट, निम्नलिखित में से कौन सा हिंद महासागर रिम एसोसिएशन का सम्मान संवाद साझेदार नहीं है? ठीक है, तो थर्टी एट का आपका आंसर हो जाएगा भारत। ठीक है, आगे चलते हैं, भारतीय संविधान में कितने भाग हैं? तो कितने भाग हैं? ट्वेंटी टू। ठीक है, थर्टी नाइन, ट्वेंटी टू। लेकिन अब कितने भाग हो चुके हैं? ये तो 2018 की बात है, ठीक है, लेकिन अब भाग हो चुके हैं तुम्हारे ट्वेंटी फाइव। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सक-, सकता है। ठीक है, एनटीपीसी में कई बार पूछ लिया है कि भारत, भारत के संविधान के कितने भाग हैं, तो वो ट्वेंटी फाइव हो चुके हैं, ध्यान रखना अच्छी तरह। लेकिन इसमें आंसर इसका बाईस होगा। जब भारत के योजना आयोग में भारत के प्रधानमंत्री की सदस्यता का स्वरूप निम्न में से कौन सा था? ठीक है, तो चालीस का आंसर हो जाएगा आपका पदेन उपाध्यक्ष, पदेन अध्यक्ष के रूप में। ठीक है, ये यहाँ तक तुम्हारा वो था जनरल अवेयरनेस। अब इसके बाद मैथ और साइंस स्टार्ट होता है, तो इसको हम अगले, अगले पार्ट में बताएंगे। ठीक है, निम्नलिखित से कौन सी बीमारी एनोफिलीज मच्छर द्वारा मनुष्य में होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए, ठीक है, मलेरिया। तो ये इस तरह से दिया है ये पूरा, ठीक है। तो दो लगातार विषम पूर्णांकों के घन का अंतर हमेशा किससे विभाजित होता है? तो ये मैथ का क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसमें तो चालीस थे, लेकिन अब पचास पचास कर दिए हैं। बोला है कि पचास क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस, पचास क्वेश्चन मैथ साइंस, पचास वो, ठीक है। तो इस तरह से आपका पेपर आएगा। अगर वीडियो में कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप पूछ सकते हो।